हमारे साथ Jay Prakash Gupta भी है। जय, आपसे मेरा सवाल होगा, जो फंडामेंटल जिस तरह से Gold को सपोर्ट करते रहे हैं वो अब बिल्कुल बदलते दिख रहे हैं। जो जो फैक्टर्स पहले Gold को सपोर्ट करते थे वो उनके विपरीत होने के बाद भी Gold चला है इस बार। जो अप्रैल की जो रैली आई थी, मार्च अप्रैल की, उसमें डॉलर भी तेज हो रहा था तो भी Gold चल रहा था। इंटरेस्ट रेट को लेकर बयान जो आ रहे थे सेंट्रल बैंक्स के, यूएस फेड के, वो भी सख्त थे, उसके बाद भी Gold चल रहा था। क्या लग रहा है अब चीजें बदल रही हैं, क्या हो रहा है, क्या कुछ नए फंडामेंटल्स अब Gold को ड्राइव कर रहे हैं? आप इस पर कुछ बताएंगे जय?
जी विश्व मोहन जी, सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया इस शो में मुझे बुलाने के लिए। और आप ET Now Swadesh एक बहुत ही बेहतरीन मुहिम चला रहा है कमोडिटी अवेयरनेस के लिए, और आज इस शुभ मौके पे Gold के ऊपर जो आप लोगों का ये कवरेज है, ये मुझे उम्मीद है कि ये जो इन्वेस्टिंग क्लास है उसके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। देखिए विश्वमोहन जी, लास्ट तीन चार सालों में जिस हिसाब से फंडामेंटल्स और चीजें बदली हैं, मैं जस्ट हाईलाइट करना चाहूंगा कि कुछ सालों पहले at least in Indian tier two tier three cities shares के अलावा जो दो ही विकल्प बचते थे इन्वेस्टिंग के लिए, वो होता था लैंड और Gold. धीरे धीरे फाइनेंशियलाइजेशन ऑफ एसेट की तरफ गवर्नमेंट का रुझान बढ़ा। हम Gold को एक ज्वेलरी या फिजिकल demand से अब उसे हम फाइनेंशियल एसेट की तरह ट्रीट करने लगे हैं, और ये फैक्टर इंडिया में ही नहीं ग्लोबली भी है। और जिस हिसाब से अब डी डॉलराइजेशन की बातें हो रही हैं, लोग चाहते हैं कि वो करेंसी को हेज करें, उसके कारण भी यहाँ पे Gold में एक demand बढ़ता हुआ दिखा है। तो मुझे लगता है फंडामेंटल्स तो बहुत ज्यादा नहीं बदले हैं, क्योंकि आज भी gold as a hedge against inflation है। लोग यहाँ पे Portfolio में अब Gold रखने पे ज्यादा कीन इसलिए हैं क्योंकि जिस हिसाब से यहाँ पे डेफिसिट है यूएस में या वॉर लाइक सिचुएशंस क्रिएट हो जा रहे हैं, लाइफ टाइम हाई पे मार्केट चल रहा है, तो कोई भी एक प्रूडेंट इन्वेस्टमेंट मैनेजर है, चाहे वो किसी देश का सेंट्रल बैंक हो या कोई हेज फंड हो या कोई अच्छा इन्वेस्टर हो, वो हमेशा चाहता है अपने रिस्क को डाइवर्सिफाई करना। और आज से नहीं, सदियों से हम लोगों ने देखा है कि Gold हमेशा एक बेटर डाइवर्सिफिकेशन रहा है, जो स्टेबल रहा है। तो I think ये ये कभी भी Gold का ग्लिटर है वो खत्म नहीं होगा। हो सकता है आपके Portfolio लोकेशन में कभी वो कम हो, कभी ज्यादा हो, लेकिन आज हम जिस परिस्थिति पे बैठे हैं ग्लोबली अगर देखें, इंडिया को अगर आप आउटलायर माने तो ग्लोबली जो बाकी वेस्टर्न यूरोप है, यूएस में है, वो जिस हिसाब के वहां पे हालात हैं, इकोनॉमिक सिचुएशन जिस हिसाब से हैं, ये बहुत सेंस बनता है कि आपका जो भी इन्वेस्टमेंट है उसका एक सर्टेन परसेंटेज आपको Gold में थ्रू फाइनेंशियल फाइनेंशियल एसेट के तौर पे जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए।
ठीक है, सोने में ये चमक रहेगी, वो बरकरार रहेगी। दरअसल सोना सिर्फ एक मेटल नहीं है, धातु नहीं है, सोना एक इमोशन भी है। और हमारी भारतीय संस्कृति में सोने के प्रति जो मोह है वो सब सबको जग जाहिर है और शायद इसी के चलते यहाँ पर सोने का जो भंडार है, किशोर जी एक अनुमान था लास्ट टू लास्ट ईयर शायद आया था कि इक्कीस हजार टन सोना हमारे हाउस होल्ड में पड़ा हुआ है। आपसे दो सवाल होंगे छोटे छोटे। ये बताइए कि ये जो सोना पड़ा है घरों में, आ, क्या ये ये भी सिस्टम में धीरे धीरे आ रहा है, कुछ वैल्यू ऐड कर रहा है? और दूसरी चीज, हम इन्वेस्टमेंट के प्रति लोगों को जागरूक कर रहे हैं, आकर्षित भी करते हैं, लेकिन हमारा ये फर्ज बनता है एज ए मीडिया हाउस कि हम लोगों को जागरूक करें कि उसका रिस्क भी क्या है। कुछ रिस्क भी है क्या?
सी फर्स्ट थिंग इज ये जो इक्कीस हज़ार टन बाईस हज़ार टन का जो नंबर है वो it's an estimated number, actually nobody knows, right.
ji.
RBI ने एक एस्टिमेट क्रिएट करने की कोशिश किया है और हम्म। लगभग वो नंबर uh, बैठ रहे थे।
जी।
एंड इस गोल्ड किस प्राइस पे एक्यूमुलेट हुआ है, इट्स बीन इट्स बीन मतलब सदियों से एक्यूमुलेट होते आ रहे हैं।
करेक्ट करेक्ट।
सो फर्स्ट थिंग इज़ कि uh, इसका यूटिलाइजेशन हो रहा है क्या? बिल्कुल नहीं हो रहा है। सो आई थिंक गवर्नमेंट ने कई तरीके के uh, कोशिश किए हैं कि इसको यूटिलाइज करने के लिए और uh, uh, कई विकल्प लेके आने के लिए को, कोशिश किया था। बीच में गोल्ड डिपॉजिट स्कीम लेके आए थे, बहुत सारे उसको मोनेटाइज करने की कोशिश किया, बट uh, कुछ हद तक सफलता नहीं मिला। बिकॉज एज आपने जैसा सही बताया कि ये एक इमोशन है, लोग uh, उनके सोना मेल्ट uh, करके जमा करना नहीं चाहते हैं।
हम्म।
दूसरा uh, उन लोग because that's that's not a financial asset, जब तक वो ज्वेलरी के रूप में है वो फाइनेंशियल एसेट नहीं हो सकता है।
अच्छा।
बिकॉज वो एक इमोशनल वैल्यू है, वो आपको हेरिडिटरी मिला है आपको, मतलब ये
अच्छा, ये भी कहा जाता है किशोर जी कि gold is a dead investment, तो इसको किस सेंस में कहा जाता है ये?
बिकॉज उसके अंदर से आपको ना इंटरेस्ट मिलेगा ना डिविडेंड मिलेगा, एंड वो आपका बैंक लॉकर में या आपका घर का लॉकर में पड़ा है, ना इकोनॉमी का यूज़ हो रहा है उसके वजह से, कुछ किसी को यूज़ नहीं है।
ओ
So that's that's what it is, that's what it's called dead asset. Basically क्या है कि आप जब तक इमोशनल अटैचमेंट है, because jewellery is a piece, it's not commodity any more, it's it's an item और it's a ornament, right.
करेक्ट।
Ornament आप uh, माँ आपके uh, अपने बेटी को पास ऑन करेगी, बेटी उनके बेटी को पास ऑन करेगी, it's it's a heirloom kind of this thing.
हाँ, ये तो पूरी पीढ़ी दर पीढ़ी ये ट्रांसफर ही होती रहती है।
आप कभी कभी किसी को देखा है आपने कभी जाके सोने के, आप आज, आज सेवेंटी टू थाउजेंड आ गया प्राइस, कौन जाके प्रॉफिट बुकिंग करेगा?
हम्म, कोई नहीं।
अगर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है तो आप प्रॉफिट भी बुकिंग करना चाहिए ना।
हाँ, अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है।
आप गोल्ड कभी बेचेंगे, आपका जो सोने का ऑर्नामेंट कभी बेचेंगे, आपका दिवाला निकल गया, आ, आप कुछ अभी आप मतलब कर्जदार आ गया घर पे, तो आपको लास्ट रिसोर्ट जो है वो आप सोना बेचने के लिए जाएंगे, <laughs> राइट। वो हाँ। वो हालत किसी का ना आए। But so basically it's not a financial asset because number one आपको तीस परसेंट अपफ्रंट जाएगा, तो आपका मेकिंग चार्जेस है पच्चीस तीस परसेंट, तो आपका मेकिंग चार्जेस प्लस जीएसटी वगैरह जाएंगे। सेकंड, आप बेच ही नहीं पाएंगे इसको, सो आप फाइनेंशियल एसेट हो ही नहीं सकता। So jewellery is a different asset, it's not, it's an asset but it's it can not be a financial asset.
अच्छा ठीक है, हमारे साथ ना तानिया रस्तोगी हैं, बड़ी जानी मानी ज्वेलरी एक।